सो गाइज अगर आप लोग अभी देखें तो जो सबका ट्रैफिक Google Core Update के बाद गिर रहा है, मेरा ट्रैफिक यहाँ पे बढ़ा है। वो कैसे बढ़ा है मैं आप लोगों को इस video में बताने वाला हूँ। अभी मैं आप लोगों को प्रूफ इसलिए दिखा रहा हूँ ताकि आप लोग मेरी बातों पे यकीन कर सकें कि जिस time most of the bloggers का ट्रैफिक गिर रहा है, मेरा ट्रैफिक ऑटोमेटिकली बढ़ रहा है। अब गाइस ये मेरे एक माइक्रो निश है, मैंने इसमें क्या चेंजेस किए कि मेरा ट्रैफिक गिरने की बजाय बढ़ गया और कैसे आप लोग कोई भी गूगल अप Core Update से अपने वेबसाइट को बचा सकते हो और ट्रैफिक ना गिरे और उसके बदले आप लोगों का ट्रैफिक उल्टा बढ़ जाए, उसके लिए आप लोग क्या कर सकते हैं, इसके लिए आप लोग मेरा ये video जरूर देखिएगा। मैं आप लोगों को इस video में कुछ ऐसे टिप्स, कुछ ऐसे ट्रिक्स बताने वाला हूं जो कि 100% आप लोगों के लिए काम करेंगे और उसी के साथ साथ आप लोगों का traffic drop कभी भी नहीं होगा अगर आप लोग इन ट्रिप्स को अपनाते हैं गाइस। तो आप लोग इस पूरे video को देखिएगा ताकि आप लोग अच्छे से सारी चीज़ों को समझने के बाद अपने वेबसाइट पे वो चेंजेस को अप्लाई करें और उसका कोई भी बुरा इंपैक्ट आपकी वेबसाइट पे ना पड़े। सो हेलो गाइज, आप देख रहे हैं FT Thoughts, मेरा नाम है रवि कुमार एंड गाइज आज के इस video में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं Google Core Update का जो Traffic Drop हो रहा है जिसकी वजह से उसको आप लोग कैसे रिकवर कर सकते हैं, अपने ट्रैफिक को कैसे रिकवर कर सकते हैं। तो गाइज इसको देखने के लिए आप लोगों को गाइज पूरा video देखना पड़ेगा ताकि आप लोग सारी चीज़ों को अच्छे से समझ पाएं और अपने वेबसाइट के traffic drop को रिकवर कर पाएं। सो गाइस पूरा video देखिएगा, video पसंद आता है तो video को लाइक जरूर कर दीजिएगा एंड लाइक करने के साथ साथ अगर ब्लॉगिंग में थोड़ा सा भी इंटरेस्ट रखते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि ब्लॉगिंग से रिलेटेड सारी वीडियोस आप लोगों को मिलती रहे।
अब गाइस video स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को इस video के स्पॉन्सर्स के बारे में बताना चाहूंगा, जो है प्रो होस्टी, जो कि आप लोगों को इंडिया की बेस्ट वेब होस्टिंग प्रोवाइड करती है, वो भी बेस्ट कस्टमर सपोर्ट के साथ। आप लोगों को गाइस यहाँ पे shared hosting, WordPress hosting, VPS hosting, reseller hosting, सभी होस्टिंग मिल जाती है। कोई भी प्रॉब्लम आती है तो कस्टमर सपोर्ट से आप लोग बात कर सकते हैं। यहाँ पे आप लोगों को हर तरीके की होस्टिंग मिल जाती है। इनमें गाइस यहाँ पे आप लोगों को money back guarantee, 24/7 support और आप लोग अगर मेरा Promocode FT23 use करते हैं तो आप लोगों को 30% का ऑफ भी मिल जाता है। तो जल्दी से विजिट करिए प्रो होस्टी पे और अपना जो भी होस्टिंग है उसे परचेज कर लीजिए।
सो चलिए गाइस video स्टार्ट करते हैं। सो देख सकते हैं how to recover traffic from Google core update. अब गाइस बहुत सारे ब्लॉगर्स का ट्रैफिक यहाँ पे गिर रहा है, तो जो सबसे पहली चीज़ है वो ये है कि आप लोगों को जो ये Core Update आया है उसे समझना चाहिए। वो कैसे आप लोग समझ सकते हैं, आप लोग सिंपली यहाँ पे सर्च करेंगे Google Core Update अगस्त 2023, क्योंकि गाइज ये पिछला Core Update था अगस्त का, तो अगस्त वाला भी आप लोगों को अच्छे से समझना है। Then इसके साथ साथ अगस्त के बाद जो ये हमारा अक्टूबर में आया है, इसको इन दोनों कोर अपडेट्स को आप लोगों को अच्छे से स्टडी करना है कि गूगल इसमें क्या हमें बताना चाहता है, क्या उसने चेंजेस किया है। तो ये दोनों जो कोर अपडेट हैं आप लोगों को वेबसाइट्स पे मिल जाएंगे, गूगल की ऑफिशियल वेबसाइट पे भी मिल जाएंगे और यहाँ पर भी सर्च इंजन जर्नल जो एक वेबसाइट है इसने भी पब्लिश की है, सारी इन्फॉर्मेशन दी है, तो आप लोग इन्हें पढ़ सकते हैं और इसके बाद आप लोगों को एक आइडिया हो जाता है कि गूगल हमें क्या बताना चाहता है, किस तरह की वेबसाइट्स पे हमें काम नहीं करना चाहिए, कौन सी ऐसी एक्टिविटीज़ है जो हमें नहीं करना चाहिए ताकि हमारा जो ट्रैफिक है वो ड्रॉप ना हो। तो आप लोगों को ये ध्यान रखना है गाइस। तो सबसे पहली चीज़ तो यही होती है कि आप लोगों को जो कोर अपडेट्स होते हैं उसे अच्छे से समझना चाहिए कि क्या पॉलिसीज क्या गूगल ने बनाई है कि जो हमें फॉलो करनी चाहिए। तो सबसे पहले तो हमें ये नॉलेज होना चाहिए कि कोर अपडेट आखिर आया क्या है। तो गाइस यहाँ पे आके आप लोग सारी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं और लास्ट दो कोर अपडेट आप लोग जरूर ध्यान रखिएगा। तो गाइस ये पहली चीज़ थी जो कि आप लोगों को ध्यान रखनी है। अब इसके बाद गाइस जो सेकंड चीज़ है वो है एनालाइज योर वेबसाइट परफॉर्मेंस। अब आप लोग देखेंगे गाइस कि आप लोग अपने वेबसाइट के परफॉर्मेंस को हमेशा एनालाइज करते रहना चाहिए आप लोगों को। वो क्यों करना चाहिए मैं आप लोगों को बताता हूँ। जैसे आप लोग देखेंगे कि आप लोगों का ट्रैफिक अच्छा भला चल रहा होगा बट एकदम से ड्रॉप होगा या एकदम से बढ़ जाएगा, तो दोनों सूरतों में गाइस आप लोगों को अपने वेबसाइट को जरूर एनालाइज करना चाहिए। जैसे ये मेरी वेबसाइट थी, यहाँ पे आप लोग देखेंगे कि स्टेबल ट्रैफिक चल रहा था बट एक टाइम को थोड़ा सा डाउन हुआ, देन इसके बाद ये ट्रैफिक अपने आप बढ़ गया। तो ये कैसे बढ़ गया गाइस? ये बढ़ गया गाइस Google Core Update के बाद, क्योंकि मैंने एनालाइज किया कि जो पॉलिसीज गूगल ने इस कोर अपडेट में पब्लिश की थी मेरी वेबसाइट उसके अकॉर्डिंग ही चल रही थी, इसलिए जो मेरा ट्रैफिक है वो कभी भी डाउन नहीं हुआ और वो बढ़ता ही रहा। देन इसके बाद आप लोगों को ये भी ध्यान रखना है कि कौन से पेजेस पे, कौन सी कंट्रीज पे, कौन से सर्च क्वेरीज पे आपकी वेबसाइट रैंक कर रही है और गूगल उन क्वेरीज पे अपनी कोई नई पॉलिसीज तो उसने नहीं बनाई है। तो आप लोगों को ये सारी चीज़ें भी ध्यान रखनी है गाइस। ये सारी चीज़ें आप लोग ध्यान रखते हैं तो आप लोग गाइस बहुत आगे निकल जाएंगे traffic drop के मामले से। और आप लोगों को ये ध्यान रखना है कि अपने वेबसाइट के ट्रैफिक को चाहे वो घटे या बढ़े उसे एनालाइज करते रहना है। तो ये सेकंड चीज़ तो जो आप लोगों को ध्यान रखनी है। देन इसके बाद गाइस जो थर्ड चीज़ है वो है कंटेंट क्वालिटी असेसमेंट। अब इसमें तीन चीज़ें होती हैं गाइस, वो तीन चीज़ें कौन-कौन सी होती हैं मैं बता देता हूँ। एक होता है content audit, keyword relevancy and EAT factors. अब ये तीनों चीज़ें मैं आप लोगों को समझाता हूँ। सबसे पहले तो आप लोगों को अपने वेबसाइट का कंटेंट ऑडिट करना होता है और कंटेंट ऑडिट करने के लिए मैं आप लोगों को एक वेबसाइट बता देता हूँ। तो गाइस कंटेंट ऑडिट मेनली होता क्या है, आप लोगों को अपने वेबसाइट जो अपने कंटेंट लिखा है उसे चेक करना होता है कि उसमें गाइस कुछ आप लोगों ने गलत तो नहीं लिखा जो कि गूगल पॉलिसीज के अगेंस्ट है, या आप लोगों को वहाँ पे अपडेट या रिफ्रेश की जरूरत तो नहीं है, तो आप लोग यहाँ पे लिंक ग्राफ डॉट कॉम पे आ सकते हैं और यहाँ पे आके आप लोग अपना अकाउंट बनाइए। Then इसके बाद साइट ऑडिट के बटन पे क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे अपने वेबसाइट का यूआरएल आप लोग डाल देंगे। अब गाइस जैसे ही आप लोग अपने वेबसाइट का यूआरएल यहाँ पे डालेंगे, जैसा कि देख सकते हैं मैंने डाल दिया, और इसके बाद ऑडिट साइट के बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे यूजर एजेंट में आप लोग सर्च लैब सेलेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ पे कुछ भी चेंजेस आप लोगों को नहीं करना है, एज it is आप लोगों को वैसे ही सारी चीज़ें छोड़ देनी है, जैसे crawl speed, crawl budget, crawl frequency, सारी चीज़ें आप लोगों को ऐसे ही रहने देना है। और इसके बाद स्टार्ट ऑडिट के बटन पे आप लोगों को क्लिक करना है। अब जैसे ही गाइज आप लोग स्टार्ट ऑडिट के बटन पे क्लिक करेंगे तो ये वेबसाइट के जो कुछ बोट्स होंगे आपके वेबसाइट पे विजिट करेंगे, आपके आर्टिकल्स पे विजिट करेंगे और इसके बाद गाइज ये आपके वेबसाइट का ऑडिट रिपोर्ट आपको विद इन टू और थ्री आवर्स के अंदर दे देंगे और आप लोगों को पता चल जाएगा गाइज कि आप लोगों की वेबसाइट में क्या कमी है, क्या ब्रोकन यूआरएल्स तो नहीं है, या बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स होते हैं जो कि ये बोट्स आप लोगों को पता लगा के दे देंगे इस डैशबोर्ड में। जैसा कि देख सकते हैं अभी जो मेरे वेबसाइट का क्रॉलिंग है वो अंडर प्रोसेस है। तो गाइज यहाँ पे मेरे को थोड़े ही टाइम में अपना जो भी रिपोर्ट है अपने वेबसाइट की मिल जाएगी। तो आप लोगों को टाइम टू टाइम अपने वेबसाइट का ऑडिट करता रहना चाहिए, जिसमें आप लोगों की साइट हेल्थ, टोटल पेजेस, सारी चीज़ें मिल जाती हैं। अब इसके बाद गाइज जो सेकंड चीज़ है वो है कीवर्ड रेलेवेंसी। अब गाइज ये जो कोर अपडेट आया है इसमें कीवर्ड रेलेवेंसी की बात की गई है। जैसे कि आप लोगों ने आर्टिकल लिखा, मान लीजिए how to recover website traffic from Google core update, और आप लोग अपने आर्टिकल में लिखते हैं कि how to get free website traffic, तो ये दो अलग चीजें हो गई। तो ऐसे में क्या होगा गाइस, गूगल ऐसी वेबसाइट्स को पनिश कर रहा है जो उनका कीवर्ड कुछ और होता है और वो कंटेंट कुछ और होता है। तो आप लोगों को इसका ध्यान रखना है कि कीवर्ड रेलेवेंसी आप लोगों के आर्टिकल में हो। इसके बाद गाइस जो थर्ड चीज है वो है E A T factors, EAT factors. अब ये क्या होता है मैं आप लोगों को गूगल करके ही दिखा देता हूँ। तो हम सिंपली चलते हैं गूगल पे और गूगल पे सर्च करते हैं ईट फैक्टर्स। अब गाइज ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है अगर आप लोग अपने किसी एक पर्टिकुलर निश में काम कर रहे हैं, जैसा कि हम सर्च करते हैं ईट फैक्टर्स और इसके बाद अगर हम देखें कि ये होता क्या है या ये क्या चीज़ है, तो देख सकते हैं ईट फैक्टर्स का नाम मतलब होता है एक्सपर्टीज, अथॉरिटेटिवनेस एंड ट्रस्टवर्दीनेस। अब ये तीन चीज़ें होती हैं अगर आप किसी माइक्रोनिश में काम कर रहे हो, इसमें आपके वेबसाइट की एक अथॉरिटी बन जाती है, आपकी एक्सपर्टीज बन जाती है और आप लोगों का ट्रस्ट बन जाता है। तो ये तीनों चीज़ें अगर आपकी बनती हैं तो आप लोगों के Google Core Update का कोई भी यहाँ पे बुरा इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा, एटलीस्ट आप लोगों का ट्रैफिक तो ड्रॉप नहीं होगा। तो ये थी गाइस क्वालिटी असेसमेंट। Then इसके बाद जो नेक्स्ट चीज़ है वो है मोबाइल फ्रेंडली डिज़ाइन। अब इसे आप लोग चेक कर सकते हैं गूगल सर्च कंसोल में। आप लोग अपने वेबसाइट का mobile friendly design page experience में आके चेक कर सकते हैं, जैसा कि देख सकते हैं।
96.6 गुड यूआरएल्स है मेरे वेबसाइट पे, जो कि मोबाइल के लिए बेस्ट एक्सपीरियंस प्रोवाइड करते हैं। तो आप लोग ऐसे ही अपने पेजेस को चेक कर सकते हो। और इसके बाद अगर आप लोगों का स्कोर कम आता है तो आप लोग अपने टेम्पलेट वगैरह चेंज कर सकते हैं और मोबाइल यूजिबिलिटी में आके देख सकते हैं कि कितने पेजेस आप लोगों के यूजेबल हैं ऑन मोबाइल, क्योंकि मोस्ट ऑफ द जो विजिटर्स आते हैं वो मोबाइल के थ्रू ही आते हैं। तो आप लोग इसको भी चेक कर सकते हैं कि कितने लोग मोबाइल के थ्रू आपकी वेबसाइट पे आ रहे हैं और वो मोबाइल फ्रेंडली डिजाइन है कि नहीं। अब गाइज इसके बाद जो फिफ्थ चीज होती है वो है बैकलिंक ऑडिट। अब बैकलिंक ऑडिट बहुत इंपॉर्टेंट होता है गाइज, बैकलिंक ऑडिट आप लोगों को करना चाहिए, जिससे पता चलता है कि आप लोगों का कोई टॉक्सिक बैकलिंक तो नहीं बना हुआ है। और ये बैकलिंक ऑडिट आप लोग कर सकते हैं एस ई एम रस के थ्रू, एच रेफ के थ्रू, जो भी टूल आप लोगों के पास हो उसके थ्रू आप लोग बैकलिंक ऑडिट कर सकते हैं। मैं आप लोगों को दिखा भी देता हूँ एस ई एम रस के थ्रू कैसे बैकलिंक ऑडिट कर सकते हैं। जैसे देख लीजिए, मान लीजिए ये एक वेबसाइट है किसी की, अब यहाँ पे मैंने इसका बैकलिंक ऑडिट किया तो देख सकते हैं यहाँ पे इसके सामने बहुत सारे रिजल्ट आ गए। जैसे इसमें कितने कितने इसमें टॉक्सिक डोमेन्स हैं जो कि इस वेबसाइट की रैंकिंग को बहुत ही हद तक बेकार इंपैक्ट पहुंचाने वाले हैं। इसी के साथ साथ गाइज यहाँ पे बैकलिंक की पूरी रिपोर्ट मिल जाती है। तो ऐसे में आप लोगों को यहाँ पे कुछ ऐसे बैकलिंक्स, कुछ ऐसे लिंक्स मिल जाते हैं जो कि पॉइंट कर रहे होते हैं आप लोगों के वेबसाइट के टूवर्ड्स, और ऐसे में उन बैकलिंक से पीछा छुड़वाना बहुत जरूरी होता है। जैसे यहाँ पे 33 टॉक्सिक बैकलिंक्स हैं इस वेबसाइट पे, तो अब इनकी पूरी रिपोर्ट आप लोगों को मिल जाएगी। देन इसके बाद जैसे ही आप लोगों को ये सारी रिपोर्ट मिल जाती है, जै-, जैसा कि देख सकते हैं टॉक्सिसिटी स्कोर इसका 78, 90, 80 है। तो ऐसे बैकलिंक्स को आप लोगों को डिसवाव करना होता है और उन बैकलिंक्स को डिसवाव आप लोग कर सकते हैं गूगल डिसवाव टूल के थ्रू। तो गाइज ये आप लोगों को ध्यान रखना है कि आप लोगों को अपने साइट का ऑडिट, देन इसके बाद बैकलिंक्स का ऑडिट जरूर करते रहना चाहिए, टाइम टू टाइम करते रहना चाहिए, जिससे कि आप लोगों के अपने वेबसाइट पे जो कंटेंट है उसका ऑडिट मिल जाए कि वो कितने सही है, कितने चेंजेस उसमें करने चाहिए। और इसी के साथ साथ बैकलिंक्स का ऑडिट करता रहना चाहिए ताकि लिंक्स वगैरह का भी आप लोगों को पता चलता रहे कि कोई बैड बैकलिंक्स आपकी वेबसाइट पे नहीं है। अब इसके बाद गाइस जो सिक्स्थ चीज है वो है अपडेट एंड रिफ्रेश कंटेंट। अब ये भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि आप लोगों को टाइम टू टाइम अपने जो आप लोगों ने आर्टिकल्स लिखा है उसमें भी चेंजेस करते रहने चाहिए, उसे रिफ्रेश करता रहना चाहिए, देन इसी के साथ साथ उसमें भी अपडेशन करती रहनी चाहिए। और गाइज इसके बाद जो लास्ट चीज हमारे सामने आ जाती है वो है पेशेंस एंड मॉनिटरिंग। अब गाइज जो ये Traffic Drop है वो आप लोगों का एक दिन में ना तो गिरता है और ना ही एक दिन में रिकवर होता है, तो आप लोगों को थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ेगा। आप लोग सारी चीजें अगर सही से कर रहे हैं तो विद इन वन और टू आवर्स या एक या दो वीक के अंदर आप लोगों का ट्रैफिक स्टेबल हो जाएगा जो पहले था। बट आप लोगों को सारी चीज़ें समझनी चाहिए, गूगल जो Core Update आएगा उसको समझना है कि उसके अकॉर्डिंग ही अपने वेबसाइट को आप लोगों को फॉलो करना है। सो गाइज आई होप आपको मेरा video पसंद आया, जिसमें मैंने आप लोगों को बताया Google Core Update के थ्रू traffic drop को कैसे आप लोग रिकवर कर सकते हैं।
कुछ टिप्स मैंने आप लोगों को बताई जो कि मैं खुद फॉलो करता हूं और इसके बाद मेरा traffic drop नहीं होता है, बल्कि traffic drop तो होने के बजाय मेरा ट्रैफिक और बढ़ गया। तो आप लोगों को भी गाइज अगर ऐसे ही अपने ट्रैफिक को रिकवर करना है तो पूरा video आप लोगों ने देखा, इसे आजमाइए एंड I hope आपका ट्रैफिक फिर से रिकवर हो जाएगा। सो गाइज I hope आपको video पसंद आई। video पसंद आई तो video को लाइक करिएगा एंड ऐसे ही वीडियोस देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट video में, अंटिल then good bye.